This is Shivani Singh from Examination Hub discuss करेंगे। और गाइज यहाँ पे हम जो है ctet 7 July एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही बेस्ट प्रिपरेशन कर रहे हैं। ओके, इस बार जुलाई 2024 का जो पेपर है छप गया, इन प्रश्नों को रट डालो। जी हाँ बिल्कुल, जो हम आपको कंसेप्टेशन कराते हैं सो उसी के अकॉर्डिंग बिल्कुल यहाँ पे हम आपको कराएंगे। बहुत ही ज़बरदस्त एंड बहुत ही बेहतरीन ये सेशन होने वाला है यहाँ पे। और मैं बता दूं जितने भी न्यू फ्रेंड्स हैं फटाफट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि हम यहाँ पे continue previous year question paper करेंगे, कंटिन्यू जब तक आपका एग्जाम्स नहीं हो जाता। Okay, 14 previous year question paper करा चुकी हूँ आपको, Cdp paper first and second, इन दोनों ही पेपर के लिए बहुत ही बेहतरीन ये सेशन है। चलो फिर यहाँ पे अब हम आ, सीधा बात करते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर। देखो यहाँ पे चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोगी, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र। ओके चलो इसमें जो है यहाँ पे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि बाल विकास के क्षेत्र में हाल ही में सिद्धांत यह सुझावित करते हैं कि विकास प्रभावित होता है। भाई बाल विकास का जो क्षेत्र है उसमें हाल ही के सिद्धांत यह सुझावित करते हैं कि विकास प्रभावित होता है। भाई देखो विकास जो है वो किस किस से प्रभावित होता है ये आपको बताना है। तो भाई वो अनुवांशिकता से होता है, शिक्षा से होता है और कल्चर से होता है और सोशल पॉलिटिक्स से होता है। अब आपको ऑप्शंस दिए हुए हैं, केवल एक है, केवल एक और दो है, एक दो तीन है, या फिर यहाँ पे एक दो तीन चार, ये सारे ही हमारे करेक्ट है ऑप्शंस। तो भाई बालक के विकास के क्षेत्र में, बालक का जो डेवलपमेंट होता है उसके क्षेत्र में, ठीक है, विकास प्रभावित करता है, वो किन किन सिद्धांतों को प्रभावित करता है जो विकास होता है। सो मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो ये हमारे चार ऑप्शन है ना, सो भाई यहाँ पे देखो डी ऑप्शन करेक्ट होगा। भाई यहाँ पे क्या डी ऑप्शन करेक्ट होगा। जी हाँ बिल्कुल, बाल विकास के क्षेत्र में जो है, ठीक है, ये जो है प्रभावित करते हैं विकास से, तो अनुवांशिकता का भी प्रभाव पड़ता है भाई, शिक्षा का भी, संस्कृति का भी, सामाजिक नीतियों का भी, यानी कि इन सभी का जो है बालक के विकास पर प्रभाव पड़ता है। ओके, ये एक बेसिक क्वेश्चन था और बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे आपका इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। फिर बच्चों का विकास किस प्रकार से होता है? बच्चों का जो विकास है वो किस प्रकार से होता है? व्यवस्थित रूप से होता है परंतु स्वाभाविक रूप से व्यक्तिक होता है। अच्छा, अव्यवस्थित रूप में किसी विशिष्ट पल में अचानक से उभर आता है। अच्छा, पूरे विश्व में सभी बच्चों में एक समान दर से होता है, या फिर यहाँ पे कहे कि केवल विद्यालयीकरण के परिणाम से होता है। कॉपी पेन लेके रेडी रहना क्योंकि मैं negative and positive tag word के माध्यम से आपको बताऊंगी, चिल्ला चिल्ला के बताती हूँ हर एक वीडियोस में कि टैग वर्ड्स को कर लो, लास्ट में आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं पेपर टाइम में। अगर आप टैग वर्ड्स को लिखते रहोगे ना, छोटे छोटे पॉइंट्स, है ना। तो फिर ये आपको क्वेश्चंस देखने की ज़रूरत नहीं, बस वो टैग वर्ड्स देख के जाना और फिर उससे काम चल जाएगा भाई। इसी तरीके से मैंने इसी तरीके से अपना जो है ctet क्वालिफाई किया हुआ है बहुत ही बेस्ट तरीके से, और मेरे Cdp में 28 मार्क्स है पूरे। ओके, समझी कि नहीं? चलो अब देखते हैं भाई, यहाँ पे देखो सेकंड क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। बच्चों का जो विकास है वो किस प्रकार से होता है, तो मैं यहाँ पे बता दूँ आपको। अगर हम देखें भाई अव्यवस्थित रूप में किसी विशिष्ट पल में अचानक से उभर आता है, ठीक है, ये यहाँ पे करेक्ट नहीं होगा। और एक समान दर से नहीं भाई, पूरे विश्व में क्या सभी बच्चों में एक समान दर से होता है? बिल्कुल नहीं भाई, किसी का जो विकास होता है वो ठीक है अच्छा होता है, किसी का अपने टाइम पे ठीक है सही नहीं होता है भाई, सबका अलग अलग होता है, है ना, विकास डेवलपमेंट होता है भाई, कोई मोटा होता है, कोई पतला होता है, कोई दुबला पतला, इस तरीके से। तो सब में जो विकास होता है, डेवलप होता है, वो अलग अलग होता है, है कि नहीं, है ना। कोई काला होता है, कोई गोरा होता है, तो सारी ये जो चीज़ें होती है ना आपकी फिजिकल की, ये सारी यहाँ पे जो है इंक्लूड होती है इसके बीच में। तो भाई और यहाँ पे तो केवल लग गया, तो इसे तो ऐसे ही कट कर दो। ओके, केवल वर्ड हमेशा निगेटिव हो गया, एक समान हमेशा निगेटिव हो गया, अचानक से उभर जाता है ये हमेशा निगेटिव हो गया। ए ऑप्शन करेक्ट होगा। बच्चों का विकास किस प्रकार से होता है? व्यवस्थित रूप से होता है, परंतु स्वाभाविक रूप से व्यक्तिक होता है। बिल्कुल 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 करेक्ट है। ठीक है, यहाँ पे देखो ये ctet क्लास आपकी यहाँ पे वन से फाइव दो हज़ार बाईस एग्जाम डेट जो नौ जनवरी दो हज़ार तेईस शिफ्ट फर्स्ट का था ना, ये मैं इसका पेपर करा रही हूँ आपको। अब आपको देखना है कि अगर आपको भी इसी तरीके के कंटिन्यू जब तक एग्जाम से नहीं हो जाता प्रिपरेशन करनी है तो फटाफट चैनल को Examination Hub को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। छोटे बच्चों में सामाजिकरण का ब्लैंक प्राथमिक कारक संस्था है और ब्लैंक द्वितीय कारक संस्था है। बताना है कि भाई यहाँ पे बच्चों में सामाजिकरण का प्राथमिक कारक कौन सा है और भाई द्वितीय कारक कौन सा है। परिवार और पुस्तकालय है, अभिभावकों का कार्यस्थल आस पड़ोस है, संचार माध्यम परिवार है, कानून धार्मिक संगठन है। भाई छोटे बच्चों में जो सामाजिकरण का प्राथमिक कारक होता है वो होती है फैमिली। क्या होती है? फैमिली। तो यहीं से ही आप गेस कर लो कि फैमिली आएगी सबसे पहले, परिवार आएगा और द्वितीय होता है पुस्तकालय। ओके, यहाँ पे स्टार्टिंग में अभिभावकों का कार्यस्थल नहीं, संचार माध्यम सेकंड में होगा, कानून भी सेकंड में होगा। ओके, और सारे जितने बचे हुए ना सारे सेकंड में होंगे। एक मिनट, यहाँ पे क्या होगा, क्या हुआ इसमें, वन मिनट, चलो देखते हैं। हाँ ठीक है, सो यहाँ पे जो है ए ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा, ए ऑप्शन यहाँ पे हमारा जो है राइट होगा। चलो आगे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अकॉर्डिंग अधिकांश बच्चे किस अवस्था में बीते हुए समय, वर्तमान और भविष्य के बारे में स्पष्ट रूप से समझ बना लेते हैं? तो ये है संवेदी गत्यात्मक या फिर पूर्व संक्रियात्मक या फिर मूर्त संक्रियात्मक या फिर औपचारिक संक्रियात्मक में।
भाई जीन पियाजे ने कौन सा सिद्धांत दिया है? संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया है। इन्होंने चार यहाँ पे जो है अवस्थाएं बताई है अपने सिद्धांत में, ठीक है। अच्छा, किस अवस्था में ये यहाँ पे आती है पॉइंट्स की, अधिकांश बच्चे जो है बीते हुए समय, वर्तमान और भविष्य के बारे में स्पष्ट स्पष्ट रूप से समझ बना लेते हैं। वो समझ जाते हैं कि हाँ भाई वर्तमान किसे कहते हैं, भविष्यकाल क्या होता है, भूतकाल क्या होता है, ठीक है। इसमें वो अपनी समझ विकसित कर लेते हैं। तो वो कौन सी स्टेज होती है जीन पियाजे के अकॉर्डिंग? भाई अगर जीन पियाजे के अकॉर्डिंग हम ये स्टेज देखें तो वो अवस्था होती है यहाँ पे कॉन्क्रीट ऑपरेशनल, यानी कि मूर्त संक्रियात्मक जो अवस्था होती है सात से ग्यारह वर्ष के बीच, जो सात से ग्यारह वर्ष की होती है ना, इसमें जो है बच्चा, ठीक है, बीते हुए समय, भूतकाल और वर्तमान, प्रेजेंट और फ्यूचर, ठीक है, इन सब के बारे में अपनी समझ बना लेता है। उसे जो है ये पता हो जाता है कि हाँ भाई, ठीक है, जो बीत चुका है वो क्या होता है, जो अभी प्रेजेंट में चल रहा है वो क्या है, और जो आगे होगा वो क्या है, इस तरीके की वो समझ बना लेता है। जीन पियाजे के सिद्धांत में चिंतन सॉरी चिंतन की बुनियादी निर्मितियों को किस रूप में जाना जाता है? सहज क्रिया में, स्कीमा में, संकेत में या फिर अवधारणा में? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, बताना है जीन पियाजे के सिद्धांत में चिंतन जो चिंतन की बुनियादी है निर्मितियों को किस रूप में जाना जाता है? सो ये जाना जाता है स्कीमा के रूप में। देखो यहाँ पे जो ये पॉइंट्स कहते हैं ना स्कीमा, ठीक है, जिस भी ऑप्शन में स्कीमा देखे ना तो आ, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकते, लेकिन नाइन्टी नाइन परसेंट चांसेस रहते हैं कि करेक्ट आंसर ये होगा अगर जीन पियाजे की बात हुई है, ठीक है, स्कीमा। चलो आगे हैं। लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अकॉर्डिंग ब्लैंक विकास को ब्लैंक आकार देता देते हैं, सामाजिक अनुवांशिक कारक है या फिर संज्ञानात्मक संस्कृति है, या फिर यहाँ पे कहे, एक मिनट रुको, पता नहीं क्या हुआ इसमें फ़ोन में, वन मिनट वन मिनट, पता नहीं क्या हो जाता है इसमें, चलो कोई बात नहीं, ये तो हमारा हो गया था, ये था हाँ क्वेश्चन। लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अकॉर्डिंग विकास को ब्लैंक आकार देता देते हैं भाई, सामाजिक अनुवांशिक कारक, संज्ञानात्मक संस्कृति, भावात्मक प्राकृतिक कारक या फिर शारीरिक संवेग। सो भाई देखो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। लेव वाइगोत्स्की किसकी बात करते हैं? वैसे आप सब जानते हैं कल्चर्स की और सोसाइटी की, ठीक है, और भाई कॉग्निटिव की बात भी करते हैं, तो यहाँ पे ए ऑप्शन नहीं होगा और भाई भावात्मक और प्राकृतिक कारक नहीं, ठीक है ना, ये होगा। सो यहाँ पे जो है बी ऑप्शन करेक्ट होगा। बी ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, करेक्ट होगा। लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अकॉर्डिंग जो है संज्ञानात्मक विकास को संस्कृति आकार देता देते हैं। ओके, सो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट होगा। चलो नेक्स्ट, लेव वाइगोत्स्की ने संज्ञानात्मक विकास की प्रक्रिया में किसकी भूमिका पर बल दिया है? क्या इन्होंने लैंग्वेज पर बल दिया है या फिर कॉग्निटिव जो है कन्फ्लिक्ट पे बल दिया है या फिर रिफ्लेक्शंस पे या फिर स्कीमा पे? तो भाई स्कीमा की बात तो जीन प्याजे करते हैं, इसे तो कट कर दो पहले ही, ठीक है। सहज क्रियाएं ये नहीं बताते हैं भाई, संज्ञानात्मक भी नहीं बताते हैं द्वंद्व। ओके भाई भाषा, जी हाँ, लेव वाइगोत्स्की ने संज्ञानात्मक विकास की प्रक्रिया में किसकी भूमिका पर बल दिया है? भाई इन्होंने जो है बल दिया है भाषा पर। किस पर बल दिया है इन्होंने? इन्होंने बल दिया है भाषा पर। ओके, यहाँ पे ए ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। और इन्होंने जो है भाषा विकास के तीन रूप भी बताए, एक तो सामाजिक वाक, एक आंतरिक वाक, एक निजी वाक। एक तो प्राइवेट स्पीच, एक इंटरनल स्पीच, एक सोशल स्पीच। ओके चलो आगे नेक्स्ट। क्या हुआ पता नहीं क्या हुआ इसमें फ़ोन में आज, पता नहीं कैसे। चलो नेक्स्ट, एक मिनट, ठीक है। नैतिक विकास का सिद्धांत लॉरेंस कोहलबर्ग के साथ साथ और किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? लेव वाइगोत्स्की के, जीरोम ब्रूनर के, जीन प्याजे के या फिर बी एफ स्किनर के? भाई यहाँ पे एट क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो नैतिक विकास का जो सिद्धांत है लॉरेंस कोहलबर्ग के साथ साथ और किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? भाई नैतिक विकास का सिद्धांत है लॉरेंस कोहलबर्ग ने तो प्रतिपादित किया ही किया है, लेकिन और किसके द्वारा इसको प्रतिपादित किया गया है? और भाई वो है कौन? जीन प्याजे। यहाँ सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट होगा। ओके भाई नैतिक विकास का जो सिद्धांत है वो कोहलबर्ग के साथ साथ में प्याजे ने भी इसको प्रतिपादित किया है। ये कहते हैं कि नैतिक विकास उस प्रक्रिया को संदर्भित करता है जिसके माध्यम से बच्चे अपने समाज के भीतर सही और गलत के मानकों को विकसित करते हैं। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट्स हमारे किस में आएंगे? ठीक है, तो भाई ये देखो नैतिक विकास का सिद्धांत कौन देते हैं? जीन प्याजे भी देते हैं और कोहलबर्ग भी देते हैं। ओके चलो, एक अध्यापक को अपनी शिक्षण शास्त्रीय प्रविधियों के बारे में किस प्रकृति का होना चाहिए? दृढ़, जड़, गैर लचीला, लचीला, सुनम्य या फिर अनजान। कैसा होना चाहिए? लचीला और सुनम्य होना चाहिए। ओके, यहाँ पे सी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, पता नहीं क्या हुआ जिसको फोन को। बुद्धि लब्धि आईक्यू परीक्षणों की आलोचना प्राय क्यों की जाती है? कौशलों की विस्तृत श्रृंखला को मापने की उनकी क्षमता, प्रत्यक्ष रूप से पाश्चात्य संस्कृति के प्रभाव से ग्रसित, बुद्धि पर सामाजिक प्रभाव का अवबोधन या फिर संज्ञान पर भावनाओं के प्रभाव का अतिशय प्राकलन। तो भाई टेन क्वेश्चंस का करेक्ट आंसर क्या होगा? यहाँ पे राइट आंसर होगा रूप, आ, देखो प्रत्यक्ष रूप से पाश्चात्य संस्कृति के प्रभाव से क्या ग्रसित। ओके चलो, नेक्स्ट, अभिकथन और कारण वाला क्वेश्चन है, एक मिनट। अभिकथन है, जब कोई विद्यार्थी किसी दिए गए प्रश्न का हल ढूंढने की प्रक्रिया से जूझ रहा है तो अध्यापक को उसे अपने विचार मौखिक तौर पर अभिव्यक्त करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। देखो यहाँ पे अभिकथन और कारण वाला क्वेश्चन है, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है कि जब कोई विद्यार्थी किसी दिए गए प्रश्न का हल ढूंढने की प्रक्रिया से जूझ रहा है तो अध्यापक को उसे अपने विचार मौखिक तौर पर अभिव्यक्त करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। जी हाँ बिल्कुल, अगर हम देखें तो अभिकथन जो है हमारा हंड्रेड परसेंट बिल्कुल करेक्ट है कि जब कोई स्टूडेंट किसी दिए गए प्रश्न का हल ढूंढने की प्रक्रिया से जूझ रहा होता है तो एक टीचर्स को उसे अपने विचार मौखिक तौर पर, ठीक है, अभिव्यक्त करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। अच्छा, तर्क क्या होगा यहाँ पे? अधिगम तब अधिक प्रभावशाली होता है जब अध्यापक विद्यार्थियों से सफलता की कम से कम क्या करता है, अपेक्षा रखते हैं। देखो अधिगम तब अधिक प्रभावशाली होता है जब अध्यापक विद्यार्थियों से सफलता की कम से कम, यानी कि बच्चे सफल कम हो, है ना, जब टीचर यहाँ पे, ठीक है, अपने स्टूडेंट से, ठीक है, ये यहाँ पे अपेक्षा रखते हैं कि जो हमारे बच्चे हैं वो कम से कम सफल हो, तो भाई ये तो हमेशा, ठीक है, गलत हो आपका, क्योंकि ये तो नहीं होना चाहिए। क्या होना चाहिए कि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, वो सफल अधिक से अधिक हो, ठीक है, अधिक से अधिक अपेक्षा रखते हैं, लेकिन वो कम से कम अपेक्षा की बात की गई है, इसलिए यहाँ पे तर्क हमें हमारा क्या होगा, गलत होगा। तो हमें और कोई ऑप्शंस नहीं देखना, सीधा सी ऑप्शंस पे जाओ कि ए तो सही है लेकिन आर क्या है, गलत है, ठीक है। ये मैंने आपको अच्छे से बताया है कि किस तरीके आपको इनको सॉल्व करने हैं, है क्या, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये बहुत जेंडर से क्वेश्चन है भाई। जेंडर ब्लैंक निर्मित है जबकि लिंग ब्लैक निर्मित है, ठीक है, सामाजिक जैविक से, सामाजिक नैतिक से, नैतिक सामाजिक से, या फिर जैविक सामाजिक से। भाई जेंडर, ठीक है, ठीक है, वो, ठीक है, किससे निर्मित है और जबकि लिंग जो है वो किससे निर्मित है, ठीक है। जेंडर को क्या कहा जाता है और लिंग को क्या कहा जाता है, ये हमें बताना है। सो भाई जेंडर जो है एक सामाजिक निर्मित है, ठीक है, जेंडर क्या है, एक सामाजिक है, जबकि जो लिंग है वो क्या है, एक जैविक निर्मित है, ठीक है। सो यहाँ पे हमारा ए ऑप्शन करेक्ट होगा। ओके, ए ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। तो जेंडर शब्द का प्रयोग एक अवधारणात्मक श्रेणी के रूप में किया जाता है और यह एक पुरुष या महिला के बारे में विचारों के एक दूसरे से संबंधित समुच्चय को संदर्भित यहाँ पे करता है, ठीक है। चलो वैसे आप सब, ठीक है, अच्छे समझ भाई समझ गए होंगे क्योंकि इतने भी वो नहीं हो अनजान, परिपक्व है सभी, ठीक है। चलो नेक्स्ट है, एक अध्यापक को सभी के लिए अधिगम सहज सुगम बनाने के लिए अधिगम प्राथमिकताओं में व्यक्तिगत भिन्नताओं के प्रति क्या करना चाहिए? उन्हें महत्वपूर्ण मानना चाहिए, उन्हें अनदेखा करना चाहिए, उनको मिटा देना चाहिए या फिर उनका दमन करना चाहिए। तो भाई एक टीचर्स को सभी के लिए अधिगम सहज सुगम बनाने के लिए अधिगम प्राथमिकताओं में व्यक्तिगत भिन्नताओं के प्रति, ठीक है, क्या करना चाहिए?
भाई देखो यहाँ पे negative and positive tag words है, उन्हें अनदेखा कर दो, हमेशा निगेटिव हुआ, उन्हें मिटा देना चाहिए, हमेशा निगेटिव हुआ, उनका दमन करना चाहिए, हमेशा नहीं, बल्कि उन्हें एक इम्पोर्टेंस देनी चाहिए, ठीक है, उन्हें महत्वपूर्ण मानना चाहिए। एक टीचर से वो अपने सभी, ठीक है, एक टीचर से, ठीक है, एक टीचर्स को सभी के लिए अधिगम सहज सुगम बनाने के लिए अधिगम प्राथमिकताओं में व्यक्तिगत भिन्नताओं में प्रति, ठीक है, क्या करना चाहिए। तो भाई व्यक्तिगत भिन्नता भी अलग अलग प्रकार के बच्चे पाए जाते हैं, सब में अलग अलग बुद्धि है, इंटेलिजेंस है, सब में अलग अलग क्वालिटीज़ है, हर एक अलग अलग यहाँ पे सबका डेवलप है, ठीक है। तो इसमें क्या करना चाहिए टीचर्स को, उन्हें महत्वपूर्ण मानना चाहिए, उनको इंपॉर्टेंस देनी चाहिए, है क्या, है ना, ठीक है। आकलन का मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए? विद्यार्थियों की अंकों की व्यापकता का पता लगाना, विद्यार्थियों के सीखने की प्रगति के प्रति समझ बनाना, या फिर यहाँ पे सी ऑप्शन होगा कि संभाव्य असफल और सफल विद्यार्थियों की पहचान करना, या फिर विद्यार्थियों को ग्रेड मान देना। सो भाई यहाँ पे देखो आप फोर्टीन क्वेश्चंस का करेक्ट आंसर क्या होगा। आकलन का मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए? तो अगर हम आपको बताएं कि आकलन का जो यहाँ पे मेन रीज़न है वो क्या होना चाहिए, वो होना चाहिए विद्यार्थियों के सीखने की प्रगति के प्रति समझ बनाना। भाई अंकों की व्यापकता का पता थोड़ा ही ना लगाना है, और यहाँ पे असफल और सफल विद्यार्थियों की पहचान भी नहीं करनी और उन्हें ग्रेड में भी नहीं मापना। ग्रेड हमेशा गलत हो गया, असफल सफल विद्यार्थियों की पहचान करो, ये हमेशा निगेटिव टैग वर्ड्स हुआ। और अंकों की, ठीक है, व्यापकता का पता लगाओ, अंकों को ज़्यादा महत्व दो, ये भी हमेशा निगेटिव होगा, जबकि पॉजिटिव होगा उसके सीखने की प्रगति के प्रति समझ बनाना। इसलिए हम आकलन, ठीक है, करते हैं बच्चे का, ठीक है। तो आकलन का मेन रीज़न क्या होता है कि शिक्षार्थियों के सीखने की प्रगति के प्रति समझ बनाना, ठीक है, उसकी अंडरस्टैंड स्टूडेंट्स लर्निंग प्रोग्रेस का पता चलता है कि भाई कहाँ तक कितनी चीज़ें बच्चे ने सीखी है। ओके, चलो देखो हमें ctet में क्या करना होता है, negative and positive tag words को ही देखना होता है। अगर आपने अच्छे से इन पे ध्यान दे लिया ना तो बिल्कुल आपका कंफर्म फर्स्ट टाइम में ही, ठीक है, यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, ये क्वालिफाई हो जाएगा। कुछ बच्चे क्या कहते हैं कि भाई हमारे तो यहाँ पे हम तो एक, एक नंबर से रह गए, दो नंबर से रह गए, तीन नंबर से रह गए रह गए, ठीक है। तो वो यही होता है उनके साथ में कि वो मेहनत भी करते हैं, लेकिन फिर थोड़ा वो negative and positive tag words में थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाते हैं वहाँ पर और उसको अच्छे से अंडरस्टैंड नहीं कर पाते। और जब अच्छे से आप उसको अंडरस्टैंड नहीं कर पाते, आप उसमें कन्फ्यूजन रह जाता है, फिर क्या होता है आपके साथ में, फिर बस वही होता है कि हम बोल चुके हैं, हमें नहीं हुआ, हम रह चुके हैं, हमारे क्वालिफाइड नहीं हुआ, हमने ctet इतनी बार दे लिया लेकिन फिर भी नहीं निकला, ठीक है। तो ये सारी क्वालिटीज़ हमें नहीं करनी है, अपने अंदर चेंजमेंट आई है। और मैं आपको कंटिन्यू जब से करा रही हूँ यहाँ पे प्रिपरेशन इसके, मैं तब से आपको यहाँ पे बता रही हूँ negative and positive tag words को अपनी कॉपी पेन में, ठीक है, लिखते जाइए, आपके लिए बहुत ही बेस्ट होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्रविधि विद्यार्थियों में समालोचनात्मक चिंतन को प्रोत्साहित कर सकती है। तो इसमें प्रश्न को तुरंत उत्तर देने के लिए कहना, या फिर विद्यार्थियों को विमर्श हेतु समय देना, या फिर विद्यार्थियों से बंद प्रश्न, ठीक है, पूछना, या फिर विद्यार्थियों में परस्पर अंतःक्रिया को निरुत्साहित करना। तो भाई इनमें से कौन सी प्रविधि विद्यार्थियों में समालोचनात्मक चिंतन को प्रोत्साहित करती है, ठीक है। सबसे पहले तो आप समझो कि समालोचनात्मक चिंतन होता क्या है। एक्चुअल में जो ये समालोचनात्मक चिंतन होता है, इसमें अपरिचित घटनाओं के विचार और अवधारणाओं के लिए विचार और तर्क को लागू करने की एक कैपेसिटी होती है, यानी कि ठीक है, हम जो है अलग अलग प्रकार से कैसे सोच सकते हैं, है ना। अगर हमारे सामने कोई एक प्रॉब्लम है तो हम उसे सॉल्व करने के लिए अलग अलग विचार थॉट सोचेंगे, अलग अलग उसके लिए अवधारणाएं बनाएंगे। तो हमारे अंदर कितनी कैपेसिटी है कि उसका हम तर्क, अवधारणाएं, विचार कैसे कैसे ले सकते हैं, कैसे कैसे निकाल सकते हैं। तो ये इन घटनाओं और ये डाटा के लिए एक तथ्य को आंकने या फिर उनका विश्लेषण करने का क्या होता है, वर्क होता है। इसके लिए हमारे माइंड्स का गहन विश्लेषण होता है, मूल्यांकन होता है, स्पष्टीकरण की भी क्या होती है, त्रुटि सॉरी आवश्यकता होती है, ठीक है। तो भाई मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो समालोचना समालोचनात्मक चिंतन होता है, इससे जो है बच्चे के, ठीक है, विचार, अवधारणाएं, तर्क, ठीक है, इनको लागू करने की एक क्षमता होती है, ये हमारे इससे बेस्ट होते हैं। ओके, चलो तो अगर मैं बताऊं यहाँ पे कि प्रश्न का तुरंत उत्तर देने के लिए कहना भाई ऐसा तो नहीं होता है, या फिर उन्हें बंद अंत वाले प्रश्न देना नहीं, उन्हें अभी सारे प्रश्न नहीं, अब सारे प्रश्न देना खुले अंत वाले, जिसमें कि एक आंसर नहीं हो गए, बहुत सारे आंसर हो सकते हैं। अच्छा, परस्पर, ठीक है, विद्यार्थियों में परस्पर अंत क्रिया को निरुत्साहित नहीं करना, अगर प्रोत्साहित होता तो ये करेक्ट हो जाता, लेकिन यहाँ पे निरुत्साहित निगेटिव टैग वर्ड्स हुआ। बंद अंत वाले क्वेश्चन पूछे कभी भी तो भाई यहाँ पे निगेटिव टैग वर्ड्स होगा, और तुरंत उत्तर दे दे, ठीक है, ये हमेशा निगेटिव टैग वर्ड्स तो सही होगा। यहाँ पे giving time to students for discussion, यानी कि विद्यार्थियों को विमर्श हेतु क्या देना, समय देना। जी हाँ बिल्कुल, अगर आप बच्चों से, ठीक है, कोई भी क्वेश्चन पुटअप कर रहे हैं, फिर कुछ भी उन्हें आपने वर्क दिया हुआ है, तो उन्हें एक ये मौका देना कि भाई हाँ आप लोग, ठीक है, आपके पास में इतना समय है और आप अच्छे से विमर्श, ठीक है, कीजिए, संप्रेक्षण कीजिए, अपने विचारों का आदान प्रदान करके अच्छे से चीज़ों को कनेक्टेड करके अच्छे से करो, ठीक है। तो भाई ये यहाँ पे हमारा बी ऑप्शन करेक्ट होगा, ना कि ए। सो गाइस ये यहाँ पे 15 क्वेश्चंस थे और थोड़ा बीच में त्रुटि हुई वीडियो में, ठीक है, पता नहीं फ़ोन में अपने आप अचानक क्या हो गया था, इसके लिए सॉरी सभी फ्रेंड्स को। लेकिन हाँ, कंटिन्यू बहुत ही बेस्ट तरीके से हम प्रिपरेशन कर रहे हैं यहाँ पे, और स्पेशल आपके लिए यहाँ पे मैं CDP negative and positive tag words के माध्यम से ही आपको कंटिन्यू पढ़ा रही हूँ, बता रही हूँ कि कॉपी पेन उठाओ और कॉपी पेन में लिखते जाओ। ये पाँच के पाँच सब्जेक्ट्स में पेडालॉजी नाइन्टी परसेंट आती है, नब्बे, ठीक है, नब्बे क्वेश्चंस की, ओके, नब्बे क्वेश्चंस में स्पेशल पेडालॉजी आती है। और अगर आप में पेडागोगी को अच्छे से यहाँ पे सॉल्व करने की एक विधि पता है ना, तो आप, ठीक है, यहाँ पे 90 मार्क्स ऐसे ही लेके आ जाएंगे। बाकी आप, ठीक है, वो जो यहाँ पे तर्क वाले क्वेश्चंस होते हैं, कंसेप्ट वाले, वो भी करते जाएंगे, है ना, इतने यहाँ पे हाई नहीं होंगे, ईजी ही ये सब कुछ, ठीक है। सो भाई ये ctet 7 July 2024 में जो एग्जाम्स होगा, ओके, इसमें मैं 14 पार्ट्स करा चुकी हूँ, जिसने फ्रेंड्स ने 14 पार्ट्स अब तक नहीं देखा है ना, वो देख लेना, प्लेलिस्ट बनी हुई है, जाके चेक करके सारी चीज़ें देखते रहिएगा। सो, हमारे सेशन बहुत ही बेहतरीन था, बीच बीच में जो भी त्रुटि है उसके लिए दिल से सॉरी मांग रही हूँ आप लोगों से, ओके। तो भाई फ़ोन में आज थोड़ी जो है त्रुटि हो चुकी थी, इसलिए यहाँ पे हमारी वीडियोस थोड़ा, ठीक है, वो जो है उसमें प्रॉब्लम हुई, ओके। सो भाई इसके लिए सॉरी। चलो फिर फ्रेंड्स हम आ, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए so thanks for watching, keep study and bye bye, take care.